Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सब अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे MB publication book से सेट नंबर 22। ठीक है, सोल्व पेपर 2018 यहाँ लिखा गया है, लेकिन ये क्वेश्चंस हैं 2019 के, मींस कि ये 2018 सेशन के एग्ज़ाम कंडक्ट किए थे 4 जून 2019 से। ठीक है, तो ये एग्ज़ाम्स जो हैं वो 2019 में कंडक्ट हुए थे, सेशन है 2018 का। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर सारे क्वेश्चंस को डिटेल में सॉल्यूशन यहाँ पर करते हैं, समझते हैं, सीखते हैं, और अगर किन्हीं को प्रॉब्लम होता है तो वो कमेंट करते हैं। तो आप लोग भी लेसन्स को कंप्लीट देखिए, अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट ज़रूर करिए। ठीक है, और let me know कि आपको ये लेसन्स जो हैं मेरे बताने का तरीका कैसा लगता है। आप सभी जो हैं कमेंट करते रहिए, उससे हमें पता चलते रहता है कि कौन स्टूडेंट्स जो हैं हमारे साथ रेगुलर जुड़े हुए हैं, किन्हें कितना समझ में आ रहा है, कैसा लग रहा है। ठीक है, तो प्लीज़ जो है कमेंट करते रहिए और लेसन्स को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए, क्योंकि एग्ज़ाम्स नज़दीक हैं, जितने स्टूडेंट्स इसे देखेंगे उन्हें बेनिफिट होगा। सभी जानते हैं कि एमबी बुक जो है कितना इंपॉर्टेंट है, और हम लोग यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हैं हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट होते हैं सभी आपको, आप सभी को पता होगा। इसलिए जो है लेसन्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए फिर देखते हैं सेट नंबर 22 से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए यहाँ पे आपको बताना है select the antonym of the given word. Antonym मतलब क्या होता है? विपरीतार्थक शब्द, यानी कि आपको इसका बताना है विपरीत उल्टा। जो वर्ड हमारा है वो है स्टेल। स्टेल मतलब क्या होता है? S T A L E। ठीक है, इसका मतलब होता है बासी। ठीक है, बासी। अब यहाँ पर देखिए आपके पास चार ऑप्शंस हैं, चारों ऑप्शंस में से कौन सा आपका यहाँ पे एंटोनिम होगा वो आपको चूज करना है। ऑप्शन ए देखते हैं, फ्लैट मतलब होता है समतल। ऑप्शन बी आपका है फ्रेश यानी कि ताज़ा। तो देखिए एक खाना आपका बासी है और एक खाना आपका ताज़ा है, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गए। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है। बाकी ऑप्शंस देखते हैं, ड्राई यानी कि सूखा, साव यानी कि खट्टा। ठीक है, राइट आंसर बी हो गया। क्वेश्चन नंबर टू, तो जैसा कि आप देख रहे हैं हर एक क्वेश्चन का अर्थ आपको यहाँ पर बताते हम चले जाते हैं, क्योंकि हर एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कोई भी वर्ड आपके सामने जो है क्वेश्चन बनकर आ सकता है। जैसा कि हम ऐसा देखे थे SSC CGL 2020 में, हम लोग बहुत सारे वहाँ पर मॉक टेस्ट कर कर गए थे, और मॉक टेस्ट में से जो हमारे ऑप्शंस थे वही हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस बनकर आए थे। सिनोनिम, एंटोनिम में आईपी हम लोग बहुत सारा किए थे, तो आईपी से क्वेश्चन बहुत सारे डायरेक्टली वहाँ पर आए थे, ओ डब्ल्यू एस आए थे, ग्रामेटिकल जो है हम लोग वहाँ पर सीख के गए थे, Error Detection, सारे कुछ जो है वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर जो हैं पिछले साल आए थे 2020, जो तीन मार्च से सॉरी तीन मार्च 2020 से 10 मार्च 2020 तक एग्जाम हुआ था। ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से सोल्व कर रहे हैं। आप लोग भी अच्छे से देखिए, लेसन को कंप्लीट देखिए, और कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर टू में आपको चूज करना है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। ठीक है, तो देखिए ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए आपका है डेफिनेट, तो डेफिनेट का जो करेक्टली स्पेल्ड है वो है D E F I N I T E, ठीक है। डेफिनेट इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आपका निश्चित, ठीक है। डेफिनेट निश्चित ही हम जो है सिलेक्शन पाएंगे, यानी कि डेफिनेटली। तो यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए में है आपका एरर, ठीक है। यहाँ पर एन ई ए के जगह जो है आई को हमें रिप्लेस करना होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर एरर है। बाकी ऑप्शन है डिफाइन यानी कि परिभाषित, डिफॉर्म, ठीक है, इसका मतलब होता है खराब करना, डिफ्लेट यानी कि हवा निकालना। हर एक ऑप्शन आप लोग याद करते जाइएगा। देखिए यहाँ पर अभी हम लोग देखें एक वर्ड है यहाँ पर डिफिनिट और एक वर्ड होता है डेफिनेटली। अब ये दोनों ऑप्शंस अगर आपके सामने हो, कोई अगर आप फिल इन the blank कर रहे हैं, ठीक है, और ये दोनों ऑप्शंस अगर आपके पास डिफिनिट और डेफिनेटली दोनों हो, तो आप यहाँ पर आपको कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि हम डेफिनेट को चूज करें या फिर डेफिनेटली को चूज करें। एडवर्ब, एडजेक्टिव, इस तरह के जो हैं वर्ड्स आपको चूज करने में जो है प्रॉब्लम होती है। तो आप लोग कमेंट करके बताएं कि इस पर लेसन बनाया जाए या नहीं, एडजेक्टिव और एडवर्ब को पहचानने के लिए ख़ास तौर पे, और भी जो बेसिक्स जो हैं वो आपको चाहिए या लेसन की नहीं, या फिर आप MB publication के साथ ही आगे चलना चाहते हैं, आप ज़रूर बताएं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री आते हैं। यहाँ पे आपको बताना है antonym of the given word. यहाँ पे आपको बताना है एंटोनिम यानी कि विपरीतार्थक शब्द जो वर्ड है वो है डेंस। डेंस मतलब होता है सघन, घना, ठीक है। अब इसका एंटोनिम बताइए यानी कि विपरीत। आइए देखते हैं ऑप्शंस। स्पार्स यानी कि विरल, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए है, जहाँ पे कम घना हो। विरल मतलब होता है कम घना, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ये देखिए हम लोग कल के पैसेज में ये वर्ड पढ़े थे, ठीक है। तो हर एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कल हम लोग जो रशिया वाला जो पैसेज पढ़ रहे थे फिल इन the blanks वाला, तो वहाँ पर ये वर्ड आया था, हम आपको बताए भी थे। तो अगर आपको याद होगा तो आप इसका आंसर जो है चूज कर लिए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर तो ऐसे हमें पता चल गया। बाकी ऑप्शन देखते हैं। थिक मतलब क्या होता है, मोटा। कंडेंस्ड यानी कि घना, तो ये देखिए इसका सिनोनिम हो गया, याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन हमें एंटोनिम बताना, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। ओपेक यानी कि अपारदर्शी। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। यहाँ पे आपको चार जंबल सेंटेंसेस दिए गए हैं, इसे करेक्ट ऑर्डर में जो है करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगर आप चारों सेंटेंसेस को पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको एक मेन सब्जेक्ट चूज करना होता है पारा जंबल सेंटेंसेस को अरेंज करने के लिए। तो अगर आप इन्हें पढ़ेंगे तो आप यहाँ पर आपको जो सब्जेक्ट मिलेगा वो आपको मिलेगा सेवन थ्री सेवन मैक्स एयरक्राफ्ट, ठीक है। यही जो है आपको आपको सब्जेक्ट बनाकर लेकर चलना होगा, ठीक है। तो अगर आप इसे देखेंगे एयरक्राफ्ट के बारे में, अगर आप बी को लेकर चलेंगे तो aircraft manufacturer Boeing has grounded the entire global fleet of its seven three seven max aircraft, ठीक है, बी। इसके बाद हम आते हैं the move follows last week fatal Ethiopian Airlines crash, ठीक है। ये किस लिए हुआ, क्योंकि जो पिछले सप्ताह, वीक मतलब कि सप्ताह जो है एक घातक इथोपियन एयरलाइन क्रैश हुआ था। फाइटल मतलब कि घातक, जानलेवा, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं ऑप्शन डी पे, that was the second time in the fifth five month a seven three seven max has crashed, यानी कि यह जो है दूसरा समय है पाँच महीने में जब यह इस तरह के केसेस हुए हैं, मतलब कि क्रैश हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका ऑप्शन सी, ठीक है। तो इस तरह जो पारा पारा जंबल जो सेंटेंसेस होते हैं, इसमें सबसे पहले आपको सेंटेंस को पढ़ना होता है, चारों सेंटेंस को, ठीक है। और उसके बाद आप इनमें देखिए कि आपका मेन थीम क्या है, आपका सब्जेक्ट कौन सा निकल कर आ रहा है। जैसे ही हम लोग यहाँ पर पढ़ें तो आपका यहाँ पर सब्जेक्ट बनेगा सेवन थ्री सेवन एयरक्राफ्ट से संबंधित, ठीक है। तो यही आपको समझना होता है। तो इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि सीजीएल में आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस मिलेंगे इस तरह से, ठीक है। तो अगर आप प्रैक्टिस नहीं करिएगा तो फिर वहाँ पे आप बीस मार्क्स जो है लूज़ करिएगा, तो आप वन एटी पे ही फाइट करिएगा, ठीक है। बाकी सारे टू हंड्रेड पे ही फाइट करेंगे, तो ये आपके लिए बीस मार्क्स तो लॉस होगा। इसलिए जो है हर एक क्वेश्चन पर अच्छे से ध्यान दीजिए, जैसा कि हम लोग यहाँ पर कोशिश करते हैं हर एक क्वेश्चन को अच्छे से समझने की। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं, यहाँ पे आपको बताना होगा वन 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 सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। An arrangement of flowers that is usually given as a present, फूलों का गुच्छा जो एक उपहार के रूप में दिया जाता है, ठीक है, प्रेजेंट यानी कि उपहार के रूप में। ऑप्शन ए आपका है बकेट यानी कि फूलों का गुच्छा, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। बाकी जो ऑप्शन हैं रीथ यानी कि माला, पुष्पांजलि। अगर आप किसी को गिफ्ट देते हैं, प्रेजेंट देते हैं, तो आप उसे फूलों का गुच्छा देते हैं, जैसा कि मूवीज़ वगैरह या जनरली आप देते भी हैं अपने जनरल। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर ए है। बाकी ऑप्शन देखते हैं, गार्लैंड यानी कि फूलों का हार, बंडल यानी कि एक प्रकार का गठरी, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं, यहाँ पे आपको बताना है फिर से O W S, a large deep metal pot used for cooking over open fire, मतलब कि एक बहुत ही बड़ा गहरा मेटल का जो है बर्तन यूज किया जाता है कुकिंग के लिए, ठीक है, जो ओपन फायर में, जैसे कि आप लोग देखते होंगे कोई बड़ी फंक्शन होती है या फिर शादी वगैरह जो भी, तो वहाँ पे आप देखते हैं बड़े बड़े वो चूल्हे होते हैं और उसके ऊपर जो वो कढ़ाई रखी होती है एकदम बड़े बड़े, ठीक है, जो बहुत ही गहरे होते हैं, मेटल के बने होते हैं। तो वही आपको यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन है आपका बैरल यानी कि बंदूक की नली, ठीक है, या फिर इसका मतलब गैलन भी होता है। केटल यानी कि केतली, जो चाय चाय वाले चाय वाले जो आप ट्रेन पे ट्रैवल करते हैं तो चाय वाले चाय वाले आते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी आपका है स्किलेट यानी कि इसका मतलब क्या होता है, कढ़ाई, छोटी सी कढ़ाई, ठीक है। और ऑप्शन डी आपका है कॉल्ड्रन यानी कि हड़िया, जिसे हम लोग डेगची भी बोलते हैं, या फिर वही जो बात यहाँ पर हो रहा है कि a large deep metal pot use for cooking over open fire, यानी कि एक बड़ी सी जो है मेटल की बर्तन यूज होती है कुकिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए फिर यहाँ पर हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। यहाँ पे देखिए आपको बताना है एक्टिव फॉर्म पैसिव वॉइस का, ठीक है। मतलब कि सेंटेंस जो आपका बना हुआ है वो पैसिव वॉइस में बना हुआ है, आपको उसे चेंज करना है एक्टिव में। One of the passengers was being thoroughly checked by the custom officers. Thoroughly यानी कि कंप्लीटली, सही तरीके से, एकदम पूरी तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर ये वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूरी तरीके से इसका सिनोनिम हो जाएगा कंप्लीटली, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वाज बीइंग का यूज हुआ है, कल भी ऐसा यही पैटर्न पर आया था क्वेश्चन। तो वाज बीइंग जो हमारा सेंटेंस बनता है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में बनता है। तो ये हमारा चूंकि पैसिव में है तो इसे एक्टिव वॉइस में कैसे चेंज करेंगे, सब्जेक्ट प्लस वाज या वेयर प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट। तो देखिए यहाँ पर जो आपका यहाँ पर जो सब्जेक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, यहाँ पर द कस्टम ऑफिसर्स, क्योंकि जो सब्जेक्ट होता है वही ऑब्जेक्ट बनता है, जो ऑब्जेक्ट होता है वही सब्जेक्ट बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो द कस्टम ऑफिसर्स हैं ये आपका हो गया सब्जेक्ट। उसके बाद आपको यूज़ करना है वाज या वेयर, तो ऑफिसर्स है तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे वेयर का, ठीक है, क्योंकि सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हैं। यहाँ पर have been का यूज़ हुआ है एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए we to का यूज़ हुआ है एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए वास का यूज हुआ है ये भी एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए वेयर का यूज़ हुआ है, तो आप डायरेक्ट अपने आंसर के साथ जा सकते हैं। तो अगर आपको रूल्स पता है तो आप डायरेक्ट अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट करके भी अपना राइट आंसर चूज कर सकते हैं। The custom officers were thoroughly checking one of the passengers, ठीक है, थॉरोली यानी कि कम्प्लीटली। तो अगर आपको टेंस या वॉइस के किसी भी लेसन में किसी भी टॉपिक में दिक्कत है तो आप हमारा SSC playlist 45 days playlist में जाएँ, प्लेज में जाएँ, ठीक है, और वहाँ पे आप इन लेसन्स को देख सकते हैं। टेंस और वॉइस वहाँ पर हम लोग साथ साथ में सीखे थे, ठीक है। इससे पहले हम लोग 2016 के सेट्स सोल्व कर चुके हैं MB Publication के बुक से। वहाँ पर चार लेसन्स जो हैं अभी बचे हुए हैं, set number two, set number ten, set number forty five and set number forty six, ठीक है। 2016 के टोटल 46 सेट्स हैं जिसमें से 42 कंप्लीट हो गया है, चार सेट्स बचे हुए हैं, ठीक है, 46 में से। अभी हम लोग सोल्व कर रहे हैं 2019 के, फिर 2020 भी हम लोग कुछ कुछ लेसन्स किए हैं। और the impetus academy जो हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, वहाँ पे आपको 2011 से 2015 के क्वेश्चन सोल्व कराए जा रहे हैं सेल्फ एवेल्यूशन टेस्ट करके। हमारे जो यूट्यूब चैनल है the impetus academy, उसका प्लेलिस्ट में में भी बना हुआ है एक सेल्फ एवेल्यूशन टेस्ट, ठीक है। आप वहाँ पर जाकर भी उन लेसन्स को देख सकते हैं। अगर इनका Pdf चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। वहाँ पे आपको और भी बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि वहाँ पे आपको अब जीएस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए जा रहे हैं, फिर आपको करंट अफेयर्स के टॉपिक दिए जाएंगे, क्योंकि एग्जाम्स बहुत सारे जो हैं आगे होने वाले हैं अक्टूबर नवंबर से, इसलिए वहाँ पर सारे सेक्शन को ध्यान में रखते हुए आपको वहाँ पर बताया जाता है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सोल्व कर रहे हैं खुद से किसी बुक से, तो वहाँ पे आप किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम होता है तो आप उसका पिक या स्क्रीनशॉट लेकर हमारे डिस्कशन ग्रुप में भी भेज सकते हैं, जो कि टेलीग्राम चैनल पर है, ठीक है। तो आप वहाँ पर ज्वाइन करके एक बार विजिट करें, अगर आपको अच्छा लगे तो ज्वाइन भी कर लें। यहाँ पर देखिए आपको इम्प्रूवमेंट करना है, अपने अंडरलाइन सेक्शन को। अगर आपको लगता है कि नीडेड है तो करें, अगर आपको लगता है कि नहीं उस सेंटेंस में कोई भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है तो नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर एट है वो है he came late was not it. यहाँ पर देखिए we to का यूज़ हुआ है, came V two subject plus V two plus object, यही होता है हमारा पास्ट में बनाने का रूल, ठीक है। तो देखिए subject plus V two plus object जो भी है, तो यहाँ पर देखिए इस तरह के सेंटेंसेस जो है हमारा पास्ट इंडेफिनिट हो गया, तो इसे नेगेटिव में हम लोग कैसे बनाते हैं, डिड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो है क्वेश्चन वो क्वेश्चन टैग का है। तो चूंकि हम लोग जानते हैं कि अगर हमारा सेंटेंस पॉजिटिव से शुरू हो तो इसका टैग हमेशा नेगेटिव बनता है, अगर हमारा सेंटेंस नेगेटिव से शुरू हो तो इसका टैग हमेशा पॉजिटिव बनता है। तो चूंकि हम देख रहे हैं कि हमारा सेंटेंस जो है वो पॉजिटिव फॉर्म में है तो इसका टैग जो बनेगा वो नेगेटिव में बनेगा। तो नेगेटिव में पास्ट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंसेस को हम लोग किस में बनाते हैं, तो डिड में बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद नेगेटिव तो did not और ही, तो यहाँ पे did not ही आपका राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है। आइए नंबर नाइन देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपको फिर से इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है आपके अंडरलाइन सेक्शन में, तो आप करें, अगर आपको लगता है कि नहीं है तो फिर नहीं करें, ठीक है। तो देखिए जो हमारा सेंटेंस है, each dancer performed very well that it was difficult to जज who the best was, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वेल एक वर्ड यूज हुआ है। वेल क्या है, वेल है एक एडवर्ब, जो अभी हम आपसे ऊपर में पूछे थे कि आपको एडवर्ब या एडजेक्टिव के लेसन्स चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है। चूँकि ये वर्ब जो है एडवर्ब है वेल, तो इसके पहले हम लोग हमेशा सो का यूज करते हैं। ये कल के लेसन में हम लोग पढ़े हैं कि जब एडजेक्टिव हो तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, सच का यूज़ करते हैं। कल के लेसन में हम लोग ये पढ़े हैं, ठीक है। तो देखिए एडवर्ब के पहले जो है हम लोग क्या यूज़ करेंगे, सो का यूज़ करेंगे। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारे यहाँ पे, राइट आंसर ऑप्शन बी। देखिए यहाँ पर सच का भी दिया गया है ऑप्शन, ठीक है। तो सच हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब ये एडजेक्टिव होता है। लेकिन अब अगर आपको पता ही नहीं है, अगर कंफ्यूजन है कि बेल एडवर्ब है या एडजेक्टिव है, तो आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाइएगा, अगर आपको रूल पता भी होगा तो भी, ठीक है। तो इसलिए जो है हम आपसे पूछ रहे हैं कि आपको एडवर्ब या एडजेक्टिव दोनों पर लेसन चाहिए या नहीं, ताकि आपके जो मन में कंफ्यूजन है वो दूर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है ग्रामेटिकल एरर को। She forget lock the door when she went out in a hurry. देखिए वह जो है दरवाजे को लॉक करना भूल गई। यहाँ पर जो एक वर्ड यूज हुआ है लॉक, ये वर्ब यूज हुआ है, वर्ब के फॉर्म में यूज हुआ है, ठीक है। और उसके पहले भी एक वर्ब यूज हुआ है फॉरगेट, ठीक है। तो दो वर्ब आप एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं, तो इसके साथ जो अप्रोप्रिएट, फॉरगेट के साथ जो अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन जो यूज करना होगा वो हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो she forget to lock the door when she went out in a hurry. तो यहाँ पर जो आपका एरर है वो कौन सा एरर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी में, फॉरगेट के बाद जो है हम टू का यूज़ करेंगे, ठीक है। Question number eleven, question number eleven है आपका fill in the blank in the wake of recent cross border tension, यानी कि हाल ही में जो क्रॉस बॉर्डर टेंशन हुए हैं, फोर्सेस have been, जो फोर्सेस हैं हमारे उनको क्या किया गया है। तो ऑप्शंस देखते हैं। पहले ऑप्शन है आपका है डिपार्टेड। डिपार्टेड मतलब होता है अप्रचलित या फिर मृत भी होता है, ठीक है, मृत व्यक्ति। डिप्लॉयड यानी कि तैनात, डिपॉजिट यानी कि जमा करना, डिपोर्टेड मतलब होता है निर्वासित कर देना, निकाल देना, ठीक है। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी। आइए समझते हैं। In the wake of the recent cross border tension, यानी कि हाल ही में जो क्रॉस बॉर्डर टेंशन हुए हैं, फोर्सेस हैव बीन डिप्लॉयड यानी कि तैनात कर दिए गए हैं at strategic locations for immediate action if required. अगर ज़रूरत पड़े, if required अगर ज़रूरत पड़े तो आप वहाँ पर जो है फोर्सेस तुरंत जो है तैनात कर दिए गए हैं ताकि अगर कुछ ज़रूरत पड़े तो वो एक्शन ले सकें, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको बताना है आइटम का अर्थ। इन द पिंक मतलब क्या होता है? इन द पिंक मतलब होता है आपका स्वास्थ्य बिल्कुल भी अच्छा है, बहुत ही अच्छा स्वास्थ्य, यानी कि आप हेल्दी हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन है आपका इन पिंक ड्रेस यानी कि गुलाबी ड्रेस में, गुलाबी आंखें नहीं। इन द लाइमलाइट, लाइमलाइट मतलब होता है ख्याति, तो आप प्रसिद्धि में है नहीं। इन गुड मूड यानी कि आप अच्छे मूड में हैं नहीं। इन गुड हेल्थ यानी कि आप अच्छे स्वास्थ्य हैं, आपका जो स्वास्थ्य है वो अच्छा है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है, इन द पिंक यानी कि अच्छा स्वास्थ्य होना। नंबर थर्टीन देखते हैं, यहाँ पे आपको बताना है सिनोनिम जो है वर्ड का गिवन, ठीक है। यहाँ पर जो वर्ड है वो है आपका लिथल। तो लिथल मतलब क्या हो गया? लिथल मतलब हो गया आपका घातक, ठीक है, जानलेवा। अब यहाँ पर देखते हैं इसका सिनोनिम यानी कि पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। ऑप्शंस क्या क्या है? ऑप्शन है आपका हार्मलेस यानी कि अहानिकारक। देखिए ये इसका एंटोनिम हो गया क्योंकि ये एक तरफ ये खतरनाक है, जानलेवा, ये एक अहानिकारक है। हेल्दी यानी कि स्वस्थ, फर्टल यानी कि घातक। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी है। देखिए ये वर्ड हम लोग अभी पढ़े हैं पी क्यू आर एस जो हमारा क्वेश्चन जो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में ये वर्ड अभी हम आपको बताए थे, फर्टल मतलब होता है घातक, और यही वर्ड जो है आपको फिर यहाँ पर देखिए ऑप्शन के रूप में आ गया, ठीक है। तो लेथल मतलब घातक और फर्टल मतलब भी घातक, इसलिए जो है हर एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कोई भी वर्ड मिस मत करिएगा। और स्ट्रॉन्ग यानी कि मजबूत, राइट आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पे आपको बताना है करेक्ट पैसिव फॉर्म में, ठीक है, एक्टिव है इसे पैसिव में। देखिए प्लीज से आपका सेंटेंस शुरू हुआ है, ठीक है, तो हम लोग क्या सीखे थे, प्लीज से अगर आपका सेंटेंस शुरू हो या फिर काइंडली से सेंटेंस शुरू हो तो आप रिक्वेस्टेड के साथ अपने ऑप्शन को जाएं। तो राइट आंसर हम यहाँ पे ऑप्शन बी है। देखिए यहाँ पर कहीं किसी भी ऑप्शन में रिक्वेस्ट का यूज़ नहीं हुआ है, सिर्फ इसी में हुआ है रिक्वेस्ट या फिर काइंडली। जब भी प्लीज़ या काइंडली से आपका सेंटेंस शुरू हो तो पैसिव वॉइस में चेंज करना हो तो आप उसे रिक्वेस्टेड से बना दें, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है। ये आपको क्वेश्चन नहीं आया था, ये हम आपको बताए थे बीच में जो क्वेश्चंस आ रहे थे उसी के बीच में आए थे कि इस तरह से अगर क्वेश्चन आए तो आप इस तरह से बनाएं।
इसलिए जो एडिशनल जो आपको नॉलेज दिया जाता है बीच बीच में वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए लेसन को कंप्लीट देखें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है प्रिवेलेंट का। प्रिवेलेंट मतलब होता है प्रचलित, ठीक है। ऑप्शंस क्या क्या है, अनयूजुअल यानी कि असामान्य, कॉमन यानी कि सामान्य। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है, मतलब कि वो चीज़ जो है प्रचलित है, सामान्य क्रिया से रूप से वो चलती जा रही है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। रेयर यानी कि दुर्लभ, डिफरेंट यानी कि भिन्न। क्वेश्चन नंबर 16, यहाँ पे आपको जंबल सेंटेंसेस बताने हैं, को अरेंज करना है, ठीक है। तो अगर आप इसे अगर खुद से कोशिश करना चाहें तो पॉज करके पहले कर ले, बाकी फिर हम आपको बताते हैं, ठीक है। चलिए I hope आपने पॉज करके कर लिया होगा, हम लोग देखते हैं। देखिए अगर आप इस चारों सेंटेंसेस को पढ़ेंगे तो यहाँ पे एक बात हो रहा होगा कि ऐसा देखा गया है कि walking a dog was good for a older people, मतलब कि एक कुत्ते को रखना और उनके साथ जो है वॉक करना ओल्डर पीपल के लिए बहुत ही अच्छा जो है ये आ, आ, माना गया था, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप पढ़ेंगे तो आप रिलेट करेंगे कि ऑप्शन सी जो है आपका सेंटेंस वो मेन हाईलाइटेड होगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपका ऑप्शन बी है, क्योंकि यहाँ पे बात हो रहा है डॉग का, तो देखिए फिर ऑप्शन बी आपका रिलेट कर गया डॉग से, ठीक है। उसके बाद फिर आप करेंगे तो पढ़ेंगे कि न्यू रिसर्च में क्या पाया गया है कि dog for walk can have its down sides for seniors. अगर सीनियर्स के लिए जो है ये डाउन साइड्स जो है आ, आ, साबित हो सकता है। और उसके बाद फाइनली जो रिपोर्ट आएगा इस तरह से जो रिपोर्ट पब्लिश वगैरह होते रहते हैं, तो इस तरह से जो है आप पाएंगे कि ये जो है अब कॉमनली प्रिवेलेंट हो गए हैं। देखिए यहाँ पर फिर से ये वर्ड आ गया प्रिवेलेंट, तो प्रचलित हो गए हैं, तो यही वर्ड है आपका ऊपर में। तो इस तरह से आप खुद से इसे प्रैक्टिस करें, पी क्यू आर ए जितना आप खुद से प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना आपके लिए बेहतर है। सी जी एल में 20 क्वेश्चंस आते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 इन the blank है, ठीक है। Talgo, a Spanish company, is one of the major fill in the blank intercity standard and high speed passenger trains, ठीक है। तो देखिए टैल्गो के बारे में बात हो रहा है, ये एक स्पेनिश कंपनी है, is one of the major fill in the blank. अब यहाँ पर जो है of intercity standard and high speed passenger train, options क्या क्या है, मैन्युफैक्चरर्स यानी कि निर्माता, ठीक है। ऑप्शन बी आपका है क्रिएटर्स मतलब कि रचनाकार, बिल्डर्स बनाने वाले, और कंस्ट्रक्टर्स जो इमारत बनाते हैं, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टर में अंतर यही है कि ये इमारत बनाते हैं स्पेशली। तो यहाँ पर देखिए आपका राइट आंसर जो है ऑप्शन ए है। समझते हैं कैसे। टैल्गो जो कि एक स्पेनिश कंपनी है, is one of the major manufacturers यानी कि सबसे बड़े निर्माताओं में से एक है जो इंटरसिटी स्टैंडर्ड और हाई ट्रेन्स पैसेंजर ट्रेन्स का निर्माण करती है, ठीक है, या फिर निर्माता है, ठीक है। तो राइट आंसर जो है आपका यहाँ पे ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 18 में आपको आइटम का अर्थ बताना है, लॉक स्टॉक एंड बैरल।
इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पूर्णता। लॉक स्टॉक एंड बैरल मतलब होता है पूर्णता। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है, कंप्लीटली। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं, इमीडिएटली यानी कि तुरंत, पार्शियली यानी कि आंशिक रूप से यानी कि थोड़ा थोड़ा, रेयरली यानी कि दुर्लभता से, ठीक है, शायद ही कभी, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी है, कंप्लीटली यानी कि पूर्णता। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 टू 20, यहाँ पे आपको फिल इन दी ब्लैंक करना है, ठीक है। 19 टू 23 में क्या है आपका fill in the blank. The political condition of India, the political condition of India यानी कि भारत की राजनीतिक स्थिति इन द एटीन सेंचुरी यानी कि अठारहवीं शताब्दी में was one of the extreme disunity, was one of the extreme यानी कि अत्यधिक उनमें जो क्या थी डिसयूनिटी थी, यानी कि उनमें एकता थी ही नहीं। कब की बात हो रही है? तो अठारहवीं शताब्दी में। किसके बारे में बात हो रही है? तो पॉलिटिकल कंडीशन यानी कि राजनीतिक स्थिति के बारे में बात हो रही है कि उनमें जो है यूनिटी नहीं थी, ठीक है। Fill in the blank, fill in the blank the decline of the Mughal empire, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन जो है राइट आंसर होगा वो हम लोग यहाँ पर चूज करते हैं, ठीक है। तो डिक्लाइन के साथ आप हमेशा ऑन का यूज करें प्रीपोजिशन का। On the decline of the Mughal empire यानी कि मुगल एम्पायर के गिरावट, जो उनमें गिरावट हुई, ठीक है, डिक्लाइन यानी कि उनमें जो है कमी हुई, उनमें गिरावट आई, मतलब कि मुगल एम्पायर के डिक्लाइन के समय जो है no other Indian power emerged, जब मुगल एम्पायर जो है डिक्लाइन हुई उस समय जो है कोई और दूसरा, नो अदर यानी कि कोई और दूसरा जो है इंडियन पावर इमर्ज्ड नहीं हो सका, ठीक है। इमर्ज यानी कि फल फूल नहीं सका, मतलब कि उस समय कोई और नया जो है पावर नहीं बन सका, ठीक है। To take, to take the place of, to take the place, यहाँ पर हम लोग प्लेस का यूज करेंगे, प्लेस मतलब कि स्थान, in strength and prestige and to unite the, unite the country under a central authority. देखिए इसे कंप्लीट करते हैं। देखिए the decline, on the decline of the Mughal empire यानी कि मुगल एम्पायर के गिरावट जब हुआ उसमें कमी आई उनकी एकता में, no other Indian power emerged यानी कि कोई दूसरा जो है भारतीय शक्ति उसमें इमर्ज नहीं हो पाई यानी कि उभर नहीं पाई, टू टेक इट्स प्लेस यानी कि इसकी जगह लेने के लिए, इन स्ट्रेंथ यानी कि उसे शक्तिशाली और गौरवान्वित महसूस कराने के लिए, and to unite the country और कंट्री को यूनाइट यानी कि एकता एक, एकत्रित करने के लिए, उनमें एकता रखने के लिए, अंडर अ सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि सेंट्रल अथॉरिटी में कोई भी ऐसा नहीं था जो मुगल एम्पायर का जगह ले सके, ठीक है, और लोगों में यूनिटी, प्रेस्टीज और स्ट्रेंथ जो है डाल सके।
The Marathas who rose, the Marathas who rose to the position of pre-eminence among the new Indian state didn't prove capable of fulfilling the task. जो मराठा थे वो जब उन उस पोजीशन की ओर बढ़े, ठीक है, among the new Indian states, जब नए स्टेट्स में वो अपनी पैठ बनाना चाहते थे, इमिनेंस मतलब होता है गौरव, मतलब प्रतिष्ठा, जब वहाँ पर उन अपना प्रतिष्ठा बनाना की कोशिश की, लेकिन वो जो है इस टास्क को फुलफिल नहीं कर पाए, यानी कि कंप्लीट नहीं कर पाए, यानी कि वो जो है इसके योग्य जो है खुद को प्रूफ नहीं कर पाए, ठीक है। तो ये हुआ इस पैसेज का अर्थ। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए एक बार देखते हैं जो पॉलिटिकल कंडीशन है भारत के अठारहवीं शताब्दी में बहुत ही उनमें जो है एकता नहीं थी, डिसयूनिटी थी, ठीक है। जब मुगल एम्पायर का डिक्लाइनेशन हुआ, यानी कि उनमें जो है गिरावट आई, कोई दूसरा जो है इंडियन पावर जो है इमर्ज नहीं हो सका उसमें, मतलब कि उभर नहीं सका उसकी जगह लेने के लिए। किसके बारे में, तो मुगल एम्पायर के बारे में बात हो रहा है, ताकि कोई और जो है दूसरा आए और इंडिया के जो लोग हैं, जो कंट्री यहाँ पे है जिसके बारे में बात हो रहा है इंडिया, उनमें जो है यूनाइट कर सके, उनको एकत्रित कर सके, एकता डाल सके, ठीक है। मराठा आए, वो उन्होंने कोशिश की अपने प्रतिष्ठा को पैठ जमाने के लिए वहाँ पर कोशिश की, लेकिन वो भी जो है फुलफिल नहीं कर पाए इस टास्क को और इसमें जो है कैपेबल प्रूफ नहीं कर पाए, कैपेबल यानी कि योग्य, ठीक है। तो ये हुआ इस पैसेज का अर्थ। आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे, यहाँ पे आपको चूज करना है करेक्ट रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड। तो यहाँ पर जो रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड है वो है आपका option C, negotiation, N E G O T I A T I O N, negotiation. यहाँ पर सी की जगह आपको क्या यूज़ करना है, टी का यूज़ करना है, नेगोशिएशन यानी कि मोल भाव करना, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। बाकी ऑप्शंस देखते हैं, नोटिफिकेशन यानी कि अधिसूचना, नेसेसिटी मतलब क्या होता है जरूरत, नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही, ठीक है। ये वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, खासतौर पर नेग्लिजेंस, नेसेसिटी, सारे वर्ड्स ऐसे इंपॉर्टेंट हैं, ये दोनों ज़्यादा आपसे पूछा जाता है, नेगोशिएशन भी पूछा जाता है। 25 में आपको बताना है grammatical error. Lodhi colony in, in, in Delhi is very different from other places in the city that is crowded and noisy. देखिए लोधी कॉलोनी जो है दिल्ली में वो बहुत ही अलग है जगहों से, in the city that is crowded and noisy. यहाँ पर देखिए एक वर्ड हम लोग सीखे हैं that, which, we, who, ठीक है। तो ये सेंटेंसेस जो हैं अपने सबसे पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार, यानी कि इसके जस्ट पहले जो सब्जेक्ट यूज हुआ है उसके अनुसार हम आगे अपना वर्ब को लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर जो यूज़ हुआ है सिटी, वो किसके बारे में यहाँ पे बात हो रहा है, अदर प्लेसेस, ठीक है। तो अदर प्लेसेस चूंकि यहाँ पर प्लूरल है तो यहाँ पर जो हम वर्ब यूज़ करेंगे ये भी प्लूरल में यूज़ करेंगे। तो इसके जगह क्या हो जाएगा, आर का यूज़ हो जाएगा। ऑप्शन है आपका यहाँ पर एरर है। देखिए समझते हैं फिर से, Lodhi colony in Delhi is very different from other places, यानी कि जो लोधी कॉलोनी दिल्ली में है वो बाकी दूसरे जगहों से अलग है। In the city that is crowded and noisy. तो यहाँ पर देखिए प्लेसेस है, इससे बात हो रहा है इसके बारे में जो कि क्राउडेड है और नॉइजी है। क्राउडेड यानी कि भीड़ भाड़ वाला और शोरगुल वाला जगहों से बिल्कुल ही अलग है। तो प्लेसेस है, इसके अनुसार हम यहाँ पर वर्ब यूज़ करेंगे। तो कल भी ये ऐसा क्वेश्चन आया था, तो कल भी हम लोग यहाँ पर सीखे थे, ठीक है। तो प्लेसेस के लिए हम लोग वर्ब भी सिंगुलर नहीं यूज़ करेंगे, चूंकि ये वर्ब सॉरी सब्जेक्ट जो है प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल यूज़ करेंगे। तो इसके जगह क्या यूज़ करेंगे, आर का। तो ऑप्शन ए में आपका एरर है, इसको रिमूव करिए और आर को जो है यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ये हुआ सेट नंबर 22 का डिटेल में सॉल्यूशन। आई होप आपको हर एक क्वेश्चन डिटेल में अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो समझाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि और लोग जो हैं इसे देखें, समझें, सीखें और हमारे साथ जुड़ें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे, आप अपडेट होते रहें। मिलते हैं आगे के लेसन्स में। Thank you.